ठंडियों का सीज़न चल रहा है, इस सीज़न में लोगों को मटर का nimona खाना बहुत पसंद होता है। आज हम आपके लिए मटर के निमोने की एक नई रेसिपी लाए हैं, जिसका नाम है मटर mushroom nimona. तो आइए हम देख लेते हैं कि हमने इसके लिए क्या-क्या सामग्रियाँ ली हैं। मैंने यहाँ पे डेढ़ किलो मटर ले लिया था, जिसे अच्छे तरीके से धुल करके साफ़ कर लिया है। मैंने यहाँ पे दो टमाटर को इस तरीके से कट करके ले लिया है। मैंने यहाँ पे एक गांठ लहसुन को अच्छे तरीके से छिल करके धुल लिया है। मैंने यहाँ पे दस बारह हरी मिर्च को धुल करके ले लिया है। मैंने यहाँ पे एक इंच अदरक ले लिया है। मैंने गैस पे कढ़ाई गर्म होने के लिए रख दिया था। अब मैं इसमें सरसों का तेल डाल दूँगी। मेरा तेल गर्म हो चुका है। अब मैं इसमें आधा चम्मच जीरे का तड़का लगा लूँगी। अब मैं इसमें हींग डाल दूँगी। हींग डालने से हमारा निमोने में बहुत अच्छा टेस्ट आएगा और ये हमारे पेट के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद है। हमारा जीरा तैयार हो गया है। अब मैं इसमें तेज़पत्ता डाल दूँगी। मैंने तीन प्याज को इस तरीके से कट करके रखा हुआ था। अब हम इसमें अपने प्याज को डाल देंगे। अब हम अपने प्याज को एक पलटे की हेल्प से अच्छी तरीके से मिक्स करके पकाएंगे। अब हमें अपने प्याज को इसी तरीके से चलाते हुए पकाते रहना है। अब हम अपने मटर का पेस्ट बना करके तैयार कर लेंगे। मैं अपने मटर को एक मिक्सर जार में डाल दूँगी। मैंने अपने मटर को मिक्सर जार में डाल दिया है और अपनी हरी मिर्च, लहसुन, अदरक को भी हम इसमें डाल देंगे। मैंने जो आपको अपना अदरक दिखाया था उसे हम दो पार्ट्स में कट कर लेंगे, फिर इसमें डालेंगे। अब हम इसका पेस्ट बना के तैयार कर लेंगे। मैंने इस तरीके से सभी सामग्रियों का पेस्ट बना करके तैयार कर लिया है। हमारा प्याज तैयार हो गया है। अब मैंने जो अपने मटर, अदरक, लहसुन, मिर्ची का पेस्ट बना करके तैयार किया था उसे हम इसमें डाल देंगे। अब हम अपने मटर के पेस्ट को इस तरीके से प्याज में अच्छे तरीके से चलाते हुए भून के पकाएंगे। हमें इसे अच्छे तरीके से चलाते हुए पकाते रहना है।
मैंने अपने मटर को अच्छी तरीके से मिक्स करके पका लिया है। अब मैंने जो आपको टमाटर कट करके दिखाया हुआ था, उसे भी हम इसमें डाल देंगे। अब मैं इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल दूँगी, जिससे हमारे जो टमाटर हैं वो जल्दी से गल जाएँगे। अब हम इन सभी चीज़ों को पलटे के हेल्प से अच्छी तरीके से चलाते हुए मिक्स करेंगे। हमें इन सभी सामग्रियों को अच्छे तरीके से मिक्स करते हुए अब पकाना है। मैंने सभी चीज़ों को मिक्स कर लिया है। मैंने यहाँ पे आधा किलो मशरूम ले लिया है। अब हम इसे अच्छी तरीके से धुल करके साफ़ कर लेंगे। मैंने यहाँ पे इसमें गर्म पानी डाल रही हूँ। मैं इसमें गर्म पानी और नमक डाल रही हूँ। आप देख सकते हैं मैंने अपने मटर के निमोने को कितने अच्छे तरीके से भून करके पका रही हूँ। इससे इसमें बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। इसी तरीके से अच्छे तरीके से चलाएँगे हम इसे। मैंने अपने मशरूम को बॉईल होने के लिए रख दिया थोड़ी देर। अब हम इसे इस तरीके से छन्नी से छान लेंगे। अब मैं इसे हाथों से अच्छे तरीके से रगड़ते हुए ठंडे पानी से धुल लूँगी। मैंने इस तरीके से अपने मशरूम को दो पार्ट्स में कट कर लिया है। अब हम इसे तेल में डाल करके फ्राई कर लेंगे। इस तरीके से हम अपने मशरूम को पलट करके पकने देंगे। अब मैं इसमें दो चम्मच धनिया पाउडर डाल दूँगी। मैंने इसमें डेढ़ चम्मच गरम मसाला पाउडर डाल दिया है। अब हम इन सभी चीज़ों को अच्छे तरीके से चलाते हुए मिक्स करके पकाएँगे। इसे हमें अच्छे तरीके से चलाते हुए पकाते रहना है, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आएगा इसमें। अब मैं इसमें पानी डाल दूँगी। अब हम इसे पानी के साथ अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। मेरे मशरूम भी फ्राई हो चुके हैं, अब हम गैस को बंद कर लेंगे। अब हम अपने निमोने में थोड़ा और पानी डाल देंगे। अब मैं अपने फ्राई किए हुए मशरूम को भी इसमें डाल दूँगी। हमें अपने निमोने को पंद्रह मिनट तक अच्छे तरीके से पकाना है।
मैंने अपने फ्राई किए हुए मशरूम को अपने निमोने में डाल दिया है। अब इसे भी हम अच्छे तरीके से चलाएँगे। अब मैं इसे पकने दूँगी अच्छी तरीके से। आप देख सकते हैं हमारा nimona अच्छी तरीके से पक चुका है और गाढ़ा हो गया है। अब हम अपने गैस को बंद कर देंगे। मैंने गैस को बंद कर लिया है। अब हम अपने निमोने को सर्व कर लेंगे। हमारा मटर मशरूम nimona बनकर के तैयार हो गया है। तो आपने देखा कितनी आसानी से हमने एक नई रेसिपी बना कर के तैयार कर ली है। अगर आपको हमारे मटर मशरूम निमोने की रेसिपी पसंद आई हो तो हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट करें और हमारे वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।